हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. Friends, IPU Delhi का एमबीबीएस और बीडीएस का आप सभी को पता है कि फर्स्ट राउंड कंप्लीट होने में है। इसके सेकंड राउंड का ऑफिशियली शेड्यूल रिलीज हो चुका है, फर्स्ट राउंड कंप्लीट भी हो चुका है, सेकंड राउंड का ऑफिशियल शेड्यूल रिलीज हो चुका है आईपीयू दिल्ली का। यहाँ पर देखना है फ्रेंड्स कि सेकंड राउंड के रजिस्ट्रेशन कब से होंगे, चॉइस फिलिंग कब से होंगी और यहाँ पर कितना फ़ी पेमेंट आपको करना होगा counselling के समय। और यहाँ पर मेन बात यह है कि Eligible Candidate कौन-कौन रहेंगे सेकंड राउंड में, कौन-कौन छात्र सेकंड राउंड में, जो सेकंड राउंड आईपीयू का होगा उसमें कौन-कौन छात्र counselling करवा पाएंगे, कौन-कौन छात्र एलिजिबल रहेंगे, तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और वीडियो को आपने लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके Technical Hindi Guruji चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि आप सभी को पता है कि NEET की प्रत्येक अपडेट आपको Technical Hindi Guruji चैनल के माध्यम से दी जाती है। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, जिससे सभी छात्र इस नोटिस से और इस शेड्यूल से अब अवेयर हो चुक हो सकें। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है, गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी, यहाँ से देख सकते हैं। ये यहाँ से मैं आपको बता दूं इसके रजिस्ट्रेशन कब से होंगे, उसके बाद हम देखेंगे कौन-कौन छात्र एलिजिबल रहेगा। तो सेकेंड राउंड की बात करें तो सेकेंड राउंड में फ्रेंड्स यहाँ से देख सकते हैं, in respect of candidates who had already filled online application form of GGSIPU and paid the requisite fee of बारह सौ। इसकी जो बारह सौ रुपये होगी वो आपकी नॉन रिफंडेबल होगी, जो कि आपको यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ी होगी, ठीक है। एप्लीकेशन फॉर्म की जो फ़ी है उसकी देनी होती है। इसकी जो रजिस्ट्रेशन है वो चार दिसंबर से स्टार्ट होकर सात दिसंबर दो हज़ार बीस तक इसके रजिस्ट्रेशन होने वाले हैं। जो छात्र IPU 2nd Round में counselling की पार्टिसिपेट करना चाहते हैं वो अपना रजिस्ट्रेशन कर चुक कर सकते हैं। इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं, इसकी लास्ट डेट सात दिसंबर रखी गई है। उसके बाद यहाँ बोला गया है कि these candidates who have appeared and qualified NEET-UG 2020 are also required to register and pay the counselling participation fee of one thousand non refundable through net banking, credit card and debit card. यहाँ पर फ्रेंड्स जो छात्र हैं जो कि counselling में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उनकी काउंसलिंग फ़ी रहेगी वो हज़ार रुपये रहेगी और एप्लीकेशन फॉर्म फीस रहेगी वो बारह सौ रुपये रहेगी। टोटल बाईस सौ रुपये आपको सबमिट करनी होगी। इसी के साथ यहाँ पर बोला गया है कि in respect of candidates who have not filled online application form of GGSIPU earlier in the notified rate but have appeared and qualified NEET-UG 2020, the candidates are uh, required to register and pay online application form one thousand two hundred non-refundable along the counseling participating fee one thousand non-refundable. Total टू हंड्रेड रुपये आपको सबमिट करना होगा। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, ऐसे छात्र जिन्होंने फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया था, उन्होंने रजिस्ट्रेशन कर दिया था, तो वो छात्र अपना नया रजिस्ट्रेशन नहीं करें। और यहाँ पर मैं बता दूं कि ऐसे छात्र जिन्होंने रजिस्ट्रेशन तो कर दिया था और बारह सौ रुपये सबमिट कर दिया था, लेकिन जो काउंसलिंग फ़ी है एक हज़ार रुपये वो सबमिट नहीं की थी, तो उसी रजिस्ट्रेशन पर आप एक हज़ार रुपये सबमिट करके अपनी काउंसलिंग सेकंड राउंड की करा सकते हैं। लेकिन अगर आपने फर्स्ट राउंड में जो है काउंसलिंग करी थी फर्स्ट राउंड में, ठीक है, बारह सौ रुपये सबमिट किए थे, एक हज़ार रुपये भी सबमिट किए थे, लेकिन आपको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ, तो आपकी कोई भी फीस सबमिट नहीं की जाएगी। इसी फ़ी पर आपको जो है सेकंड राउंड में चांस मिल जाएगा। लेकिन आपने सेकंड फर्स्ट राउंड में अगर आपने जो, क्योंकि मैं आपको बता दूं जो आपका फर्स्ट राउंड होता है वो फ्री एग्जिट होता है, ठीक है, फ्री एग्जिट होता है, इसमें आपकी कोई चार्जेस नहीं लगेगी। अगर आपने फर्स्ट राउंड में बाईस सौ रुपये दे दिए हैं तो सेकंड राउंड में आपको कोई दूसरी फीस नहीं देनी होगी। तो इसकी भी लास्ट डेट बारह दिसंबर रखी गई है। इसी के साथ यहाँ पर देखिएगा आगे इसकी चॉइस फिलिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट रहेगी। तो यहाँ पर देखिएगा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की डेट जो रहेगी, verification of documents by the university reserve category candidates who have successfully registered online, ये आपकी चार दिसंबर से आठ दिसंबर तक आप अपने जो है डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन करा सकते हैं, जिसमें आपको जो है सर्टिफिकेट टेंथ का देना होगा, ट्वेल्थ का और यानी फर्स्ट ईयर और इंटर का सर्टिफिकेट आपको देना होगा रिजल्ट, और रिजर्वेशन सर्टिफिकेट भी आप चाहते हैं तो S C, S T, O B C, P W D, defence, E W S, army के कैंडिडेट हों तो आपको जो है रिजर्वेशन सर्टिफिकेट देकर आप इसमें रिजर्वेशन भी ले सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर जो उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मैं चॉइस फिलिंग की बात करूँ तो चॉइस फिलिंग यहाँ से देख सकते हैं, filling up of choice for allotment of a seat in affiliated college institute institute school university school. तो पाँच दिसंबर से आठ दिसंबर तक आप इसकी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं, ठीक है। तो जो छात्र रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो उनका जो है चार दिसंबर से सात दिसंबर तक रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। और चार दिसंबर से आठ दिसंबर तक अपने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करा सकते हैं। उसके बाद चार पाँच दिसंबर से आठ दिसंबर तक आप इसकी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जिन छात्रों ने फर्स्ट राउंड में चॉइस फिलिंग की थी तो वो न्यू जो है फ्रेश चॉइस फिलिंग करेंगे। फर्स्ट राउंड की चॉइस फिलिंग ऑटोमेटिकली ही डिलीट हो जाती है, आपको दोबारा से चॉइस फिलिंग करनी होगी उसी रजिस्ट्रेशन पर। अब यहाँ पर थोड़ा इंस्ट्रक्शन दिया है कैंडिडेट के बारे में कि कौन-कौन कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल रहेगा, eligibility for participation in round two. यहाँ पर देखिए फर्स्ट में बोला गया है कि candidates who have registered fresh and have submitted the online counselling participating fee of one thousand. देखिए फ्रेंड्स, जिन्होंने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन कर दिया था उसके बाद यहाँ पर उन्होंने काउंसलिंग फ़ी भी सबमिट कर दी थी एक हज़ार रुपये, तो ऐसे छात्र भी सेकंड राउंड के लिए एलिजिबल रहेंगे। सेकंड में बोला गया है कि registered candidates who Who did not get any seat allotment in round one of online counselling by G G S I P U. ऐसे छात्र जिनको राउंड वन में counselling में पार्टिसिपेट करने के बावजूद भी उनको कोई सीट अलॉट नहीं हुई, तो ऐसे छात्र भी सेकंड राउंड के लिए एलिजिबल रहेंगे। थर्ड में बोला गया है कि candidates allotted seat under state quota in round one of online counselling by G G S I P U but not joined not reported the allotted college. और ऐसे छात्र जिनको स्टेट कोटा के अंदर राउंड वन में इनको सीट मिल गई थी, लेकिन उन्होंने जो है कॉलेज में रिपोर्ट नहीं की जाकर के, ठीक है, कॉलेज में जाकर एडमिशन नहीं लिया, तो ऐसे छात्र भी सेकंड राउंड के लिए एलिजिबल रहेंगे। एलिजिबल इसलिए रहेंगे क्योंकि जो फर्स्ट राउंड होता है वो आपका फ्री एग्जिट होता है, इसलिए आप इसमें फ्री एग्जिट कर सकते हैं। लेकिन सेकंड राउंड और मोपअप राउंड एक ऐसा राउंड है जिसमें आप फ्री एग्जिट नहीं कर सकते। उसके बाद बोला गया है नेक्स्ट में कि candidates who have reported at allotted institute during round one of online counselling by G G S I P U and submitted willingness for second round upgradation as yes. और ऐसे छात्र जिन्होंने फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिलने के बाद अलॉट किया था और उन्होंने अपग्रेडिंग में अपनी सीट डाल दी, तो ऐसे छात्र भी सेकंड राउंड के लिए एलिजिबल रहेंगे। उसके बाद यहाँ पर बोला गया है कि candidates who have want allotted have been allotted seat under the state quota by G G S I P U in the round one of online counselling and joined the allotted college but subsequently withdraw. और ऐसे छात्र जिनको कॉलेज मिला था लेकिन उन्होंने कॉलेज में रिपोर्ट भी किया था, कॉलेज में जाकर एडमिशन भी ले लिया, लेकिन उन्होंने बाद में उन्होंने अपनी सीट को विड्रॉ कर दिया, तो ऐसे छात्र भी सेकंड राउंड के लिए एलिजिबल रहेंगे। ठीक है, तो ये फ्रेंड्स कुछ पांच एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दी, दी गई है कि सेकंड राउंड के लिए कौन-कौन कैंडिडेट एलिजिबल हैं, जो कि मैंने आपको पूरा बता दिया कि कौन-कौन छात्र एलिजिबल रहेंगे। लेकिन यहाँ नोट में कुछ दिया है, देखिएगा, बोला गया है कि कैंडिडेट्स ए में बोला गया है कि who have become non eligible due to having inadequate documents as per eligibility criteria. Second बोला गया है कि who have not registered in first round second round are not eligible for round two of allotted online counselling by G G S I P U. उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर कौन-कौन कॉलेज इसमें पार्टिसिपेट करेंगे तो वो यहाँ पर देखिएगा, देखिएगा यहाँ पर बताया गया है। इसमें केवल आईपीयू में तीन ही कॉलेज पार्टिसिपेट करते हैं। एक आपका डीएमसी मेडिकल कॉलेज होता है, हिंदू राव हॉस्पिटल जिसे हम एनडीएमसी बोलते हैं, ठीक है, जो कि मलकागंज न्यू दिल्ली में है। ठीक है, इसमें एडमिशन के लिए अगेंस्ट स्टेट कोटा जो होता है 85% होता है। इसमें आपको दिल्ली से इलेवन और ट्वेल्थ किए हुए हों वही कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल रहते हैं 85% कोटा के लिए, और वन फिफ्टी वन फाइव यानी कि पंद्रह परसेंट कोटा इसमें ऑल इंडिया कोटा का अभी रहता है था, लेकिन अभी इसमें एट्टी फाइव परसेंट कोटा के लिए आईपीयू में रिजर्वेशन है। साथ ही यहाँ पर दूसरा है doctor Baba Saheb Ambedkar medical college hospital, जो कि सेक्टर सिक्स रोहिणी दिल्ली में है। इसमें भी 85 परसेंट स्टेट कोटा के थ्रू आईपीयू में एडमिशन होते हैं, जो कि आपने दिल्ली से इलेवन ट्वेल्थ कर रखा हो तभी आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। तीसरा है आपका army college of medical science, जो कि दिल्ली कैंट में है, ठीक है। तो इसमें भी वही कंडीशन रहती है, इसमें सौ परसेंट इसमें इसमें जो है सेंसनल इंटेक यहाँ पर रहता है हंड्रेड परसेंट। तो इसमें ये तीन ही हैं जो कि आईपीयू में पार्टिसिपेट करते हैं कॉलेज, बकाया और कोई कॉलेज इसमें पार्टिसिपेट नहीं करता है। इसी के साथ जो भी कंडीशन वगैरह है यहाँ से आप इसको रीड कर सकते हैं। इसमें फ़ी वगैरह भी दिया है कि आपको कितना फ़ी पेमेंट करना होता है, जैसे कि एक हज़ार रुपये है counselling फ़ी, बारह सौ रुपये आपका है, जो आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म होता है counselling का वो है। तो इस तरह से जितनी भी फ़ीस इसमें है वो फ़ी आप इसमें देख सकते हैं। इसमें फॉर्म भरने से पहले इसकी कंडीशन वगैरह इंस्ट्रक्शन वगैरह दी हुई हैं, उसको आप रीड एक बार सही से कर लीजिएगा, क्योंकि कोई भी गलती हो जाती तो दिक्कत आ सकती है आपको। इसमें ई डब्ल्यू एस कोटा भी इसमें दिया होता है, जैसे कि reservation of E W S applicable in government affiliated college, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स की बात है तो वेरिफिकेशन के लिए आपको दिल्ली से आपने टेंथ ट्वेल्थ इलेवेंथ कर रखा हो, साथ ही यहाँ पर आपको कोई रिजर्वेशन चाहिए S C S T E W S army की कोई भी हो तो उसका सर्टिफिकेट आपको इसमें देना पड़ता है, ठीक है। अपलोडिंग डॉक्यूमेंट्स भी आपको करने होंगे, रजिस्ट्रेशन फ़ी पेमेंट आपको यहाँ पर देनी होती है, मैंने आपको बता ही दिया है। ईमेल एड्रेस ऑप्शनल होता है, लेकिन ये ज़रूर डालें, मोबाइल नंबर और ईमेल अपना। उसके बाद इससे रिलेटेड कोई दिक्कत परेशानी हो तो कमेंट में पूछ लीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था।